यूपी में हुई मुठभेड़ को लेकर अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर बड़ा हमला बोला है।
सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने लिखा कि सबसे कमजोर लोग encounter को अपनी शक्ति मानते हैं, किसी का भी फर्जी encounter नाइंसाफी है।
हिंसा और रक्त से उत्तर प्रदेश की छवि को धूमिल करना उत्तर प्रदेश के भविष्य के विरुद्ध एक बड़ा षड्यंत्र है।
बीजेपी के लोग किस तरह से आप देखिए यहाँ पर निशाना साधते हुए मुठभेड़ पर अखिलेश यादव के सवाल और बीजेपी पर बड़ा हमला उन्होंने किया है। उनका साफ तौर पर कहना है कि हिंसा और रक्त से उत्तर प्रदेश की छवि को धूमिल करना उत्तर प्रदेश के भविष्य के विरुद्ध एक बड़ा षड्यंत्र है।
तो उन्नाव encounter पर अखिलेश यादव ने एक्स पर यह पोस्ट लिखा है। लगातार इस पूरे मामले को लेकर लूटकांड के बाद जिस तरह से STF और यूपी पुलिस की कार्रवाई हो रही है, आज भी एक आरोपी encounter में मारा गया। लगातार अखिलेश यादव इस पूरी कार्रवाई पर सवाल उठा रहे हैं और बीजेपी को और योगी आदित्यनाथ को निशाने पर लेते हुए नजर आ रहे हैं। सुल्तानपुर मुठभेड़ के जो तमाम आरोपी हैं, अब एक एक कर उनका हिसाब हो रहा है। 3 आरोपी अभी भी हालांकि फरार बताए जा रहे हैं और 3 आरोपियों का encounter किया जा चुका है।
बिल्कुल, और इस पूरे मामले पर कैसे वार पलटवार किया जा रहा है ये भी हम आपको बता दें। सत्ता पक्ष से लेकर विपक्ष एक दूसरे पर प्रहार करती हुई यहां पर नजर आ रही है।
तो योगी वर्सेस अखिलेश और जो खास बातें दोनों की तरफ से कही गई हैं वो आपको बता दें। योगी आदित्यनाथ ने एक तरफ कहा कि इनके अंदर औरंगजेब की आत्मा है, तो अखिलेश यादव ने मठाधीश और माफिया में कोई फर्क नहीं, ये बड़ा बयान दिया। इसके अलावा योगी आदित्यनाथ ने यह बयान दिया कि दंगाइयों के आगे इन्होंने घुटने टेके, तो अखिलेश यादव ने इस पर कहा साधुवेश में धूर्त घूमते हैं।
बिल्कुल, तो आप देखिए किस तरह से मुठभेड़ पर अखिलेश यादव के कई सवाल हैं और योगी वर्सेस अखिलेश इस वक्त नजर आ रहा है। महाटक्कर यहां पर दोनों ही नेता एक दूसरे पर जमकर प्रहार भी करते आ रहे हैं। जहां एक तरफ अखिलेश यादव बड़े सवाल खड़े करते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं, इन सब के बीच आप देखिए कि सत्ता पक्ष भी लगातार मुखर होकर इस पूरे मुद्दे पर बोल रहा है। इलाज के दौरान आरोपी अनुज सिंह की मौत हुई। इसके अलावा अखिलेश यादव ने यह भी कहा कि उत्तर प्रदेश की जो छवि है उसको कहीं ना कहीं बिगाड़ने के लिए इसके आगे षड्यंत्र किया जा रहा है।
तो सुल्तानपुर डकैती के जिस आरोपी अनुज सिंह की मुठभेड़ में मौत हुई, उसके पिता ने कहा कि अखिलेश यादव की इच्छा आज पूरी हो गई।
उन्होंने आरोप लगाया कि उनका बेटा शिकार बना है।
किया जा रहा है, encounter किया जा रहा है।
चलो, अखिलेश यादव जी का इच्छा तो पूरी हो गई, कम से कम ठाकुरों का encounter करके उनकी इच्छा की पूर्ति तो हो गई। ठाकुर का भी encounter हो गया। जिसके पास 35-40 केस है उनका encounter नहीं हो रहा, जिसके पास 1-2 केस है उनका encounter किया जा रहा है। सरकार की मर्जी है, जो मर्जी हो सरकार।
Zee News.